नमस्कार दोस्तों, यूट्यूब चैनल पे आपका स्वागत है। दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करेंगे Oil seal के बारे में। Oil seal को शाफ्ट सील भी बोला जाता है। इसका यूज मोस्टली इंडस्ट्री में gear boxes, oil lubricated pumps, gear motor में ऑयल को हाउसिंग में सील करने के लिए किया जाता है ताकि वो ऑयल शाफ्ट के रास्ते बाहर लीक ना हो। Oil seal कौन-कौन से कारण से लीक होती है, कौन-कौन से मटेरियल की ये बनी होती है, Oil seal के मेन कंपोनेंट्स और Oil seal के नंबर को कैसे रीड करते हैं वो आज हम इस वीडियो में देखेंगे। तो वीडियो का टॉपिक अगर आपको अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक जरूर कर दें। 200 लाइक का टारगेट है इस वीडियो का। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों सबसे पहले बात करते हैं Oil seal के ऊपर लिखे हुए नंबर्स के बारे में। ये नंबर्स आपको किसी किसी Oil seal पे बिल्कुल पास पास लिखे हुए मिलेंगे और किसी किसी Oil seal पे ये थोड़े दूर दूर डिस्टेंस पे देखने को मिलेंगे। तो हम एक एग्जांपल लेके चलते हैं बयालीस बहत्तर आठ Oil seal number की। ये जो बयालीस डिजिट है ये इंडिकेट करता है Oil seal के इंटरनल डायमीटर यानी उसके आईडी को। इंटरनल डायमीटर पे Oil seal का लिप होता है जिसको हम सील लिप भी बोलते हैं, यानी यही लिप शाफ्ट के रास्ते की लीकेज को सील करने का काम करता है। इसी लिप के अराउंड एक स्प्रिंग लगा होता है जो इस लिप के अराउंड एक प्रेशर बना के रखता है ताकि जो सीलिंग है वो प्रॉपरली बनी रहे। और दोस्तों Oil seal जो होती है वो ऑयल की लीकेज को तो रोकती है और जो बाहर डस्ट पार्टिकल्स होते हैं वो भी गियरबॉक्स या फिर पंप में एंटर नहीं हो पाते। तो Oil seal के ऊपर लिखे हुए पहले डिजिट इंडिकेट करते हैं उसके आईडी को कि वो बयालीस एम एम का है। अगले डिजिट है दोस्तों 72 और ये इंडिकेट करते हैं Oil seal के आउटर डायमीटर को यानी उसके ओडी को। और ये ओडी फिक्स होता है बेयरिंग एंड प्लेट या फिर उसको बेयरिंग कवर भी बोलते हैं या फिर Oil seal प्लेट भी बोला जाता है। और ये भी ऑयल की सीलिंग को सील करने का काम करता है। Oil seal के ओडी में मेटल के ऊपर रबड़ लाइन की होती है और मेटल का यूज इसलिए किया जाता है ताकि सील प्रॉपरली शेप में रहे और प्रॉपरली बेयरिंग के एंड कवर में फिक्स हो सके। तो ये 72 इंडिकेट करता है बेयरिंग के आउटर डायमीटर को कि वो 72 mm का है। अगला डिजिट है दोस्तों 8, ये इंडिकेट करता है Oil seal की थिकनेस यानी उसकी मोटाई को। और किसी किसी Oil seal पे ये आपको 10 भी देखने को मिलेगा, 13 भी देखने को मिलेगा। ठीक है दोस्तों, तो अभी हम बात करते हैं Oil seal के मटेरियल की। Oil seal में जो सबसे ज्यादा मटेरियल यूज किया जाता है वो है नाइट्राइल। ज्यादातर आपको इंडस्ट्री में नाइट्राइल मटेरियल की Oil seal देखने को मिलेंगी। नाइट्राइल के अलावा सिलिकॉन और वाइटन का यूज भी Oil seal बनाने के लिए किया जाता है। वाइटन का यूज वहां पे किया जाता है जहां पे आपकी मशीन किसी ऐसे टेम्परेचर में है जो 100 से प्लस है, तो वहाँ पे आप वाइटन का यूज़ कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, तो अभी हम बात करते हैं Oil seal के कंपोनेंट्स की। Oil seal के तीन मेन कंपोनेंट्स हैं। सबसे पहले है मेटल केस। मेटल केस जो है वो Oil seal के ओडी में फिक्स होता है, जिसके ऊपर रबड़ लाइन किया जाता है, यानी रबड़ लगाई होती है। दूसरा जो कंपोनेंट है वो है सील लिप, यानी उसके आईडी में जो लिप है उसको हम सील लिप भी बोलते हैं, जो शाफ्ट के रास्ते की सीलिंग को सील करने का काम करता है। तीसरा जो कंपोनेंट है वो है स्प्रिंग, यानी स्प्रिंग जो होता है वो लिप के अराउंड में लगा होता है और इस लिप के ऊपर एक प्रेशर यानी एक दबाव बना के रखता है ताकि वो शाफ्ट के रास्ते की सीलिंग को प्रॉपरली कर सके। तो ये हैं इसके तीन कंपोनेंट्स। अभी दोस्तों हम रीज़न जान लेते हैं कि कौन-कौन से रीज़न से Oil seal लीक होती है। दोस्तों सबसे पहला रीज़न है इम्प्रॉपर इंस्टॉलेशन। इम्प्रॉपर इंस्टॉलेशन में क्या है दोस्तों, Oil seal लगाते समय हम उसके साथ थोड़ी सी ज़बरदस्ती कर देते हैं, यानी उसको ज़बरदस्ती बिठाने की कोशिश करते हैं। तो इसमें क्या है, कभी-कभी उसके ऊपर हल्की हल्की चोट लगाने से क्या होता है, Oil seal की जो शेप होती है वो चेंज हो जाती है या फिर उसका स्प्रिंग निकल जाता है। तो इसके कारण क्या होता है, वो सील ज़्यादा देर टिक नहीं पाती और लीक हो जाती है। सेकंड जो कारण है वो है दोस्तों शाफ्ट Oil seal सीट, यानी शाफ्ट के ऊपर जहां पे Oil seal ने बैठना है वो सीट जो होती है उस पर कुछ मार्किंग होती है, यानी कुछ लाइनिंग होती है। तो अगर हम उस सीट के ऊपर Oil seal को बिठाते हैं तो ऑयल जो होता है वो शाफ्ट के रास्ते लीक हो जाता है। ठीक है दोस्तों, तो Oil seal लगाते समय हमने ये ध्यान में रखना है कि जो Oil seal की सीट है वो प्रॉपरली फिनिशिंग होनी चाहिए वहां पे। ठीक है दोस्तों, तीसरा जो रीजन है दोस्तों वो है ब्रीथर चोकिंग का। गियर बॉक्स और पंप पे जो ब्रीथर लगे होते हैं अगर वो चोक हो जाएं तो जो हमारा उसके अंदर ऑयल है वो प्रेशराइज होने लगता है। प्रेशराइज होने से दोस्तों उसका टेम्परेचर बढ़ने लगता है और जब टेम्परेचर बढ़ता है तो जो Oil seal है वो धीरे-धीरे डैमेज हो जाती है। तो ये भी एक कारण है Oil seal के लीक होने का। और जो फोर्थ कारण है दोस्तों वो है क्वालिटी इशू। ठीक है, यानी कभी-कभी जो क्वालिटी होती है Oil seal की वो काफ़ी हार्ड मटेरियल की होती है, यानी जो उसका लिप होता है वो उतना सॉफ्ट नहीं होता, हार्ड होता है, जिसके कारण कुछ देर चलने के बाद ही वो जो लिप होता है वो शाफ्ट के ऊपर लाइनिंग, लाइनिंग क्रिएट कर देता है, तो जिसके कारण हमारी Oil seal जो है वो जल्दी लीक हो जाती है। तो दोस्तों ये कुछ कारण थे Oil seal के लीकेज होने के। तो वीडियो अगर आपको थोड़ी सी भी इंफॉर्मेटिव लगी है तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दें, और अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लें। Thanks for watching.